नमस्कार आप देख रहे हैं बिहार तक मैं हूँ आपके साथ सुकन्या से तो बिहार में पंचाज चुनाओ को लेकर तारीकों का इंतजार तो हम कर ही रहे हैं लेकिन इन सब के बीच उन लोगों के लिए ये वीडियो बेहत एहम है जिनकी इच्छा इस बार के पंचाज चुनाओ में किस्मत आजमाने की है तो अगर आप इस बार बिहार के पंचाय चुनाओं में किसी भी पद के लिए नामांकन करने की इच्छा रखते हैं तो ये जानकारी आपके लिए बेहद आयम है कुछ नियम है जिसका आपको पालन करना होगा और भ्रष्टाचार सहित नौ मामलों में अगर आप सनलिप्त पाए गए तो फिर आपकी उमीदवारी रद कर दी जाएगी क्या कुछ वो नौ मामले है जरा ये देखिए राजिनिर्वाचन आयोग ने इन नौ मामलों को फिक्स किया है वो जरा एक बार देख लेते हैं जिनके दो से ज्यादा बच्चे हैं वो बिहार पंचाय चुनाव नहीं लड़ पाएंगे जिनकी उम्र 21 साल से कम है वो भी चुनाव में अपनी किस्मत नहीं आजमा सकते हैं केंद्र या राजिसरकार या किसी भी स्थानिय अथोर्टी की नौकरी करने वाले चुनाव नहीं लड़ सकते हैं अगर कदाचार के मामले में आपको पदमुक्त कर दिया गया है या केंद्र या राजिसरकार या किसी स्थानिय प्राधिकार से मदद प्राप्त करने वाली किसी संस्था की सेवा में हो तो वो भी चुनाव नहीं लड़ सकते हैं किसी भी कोड़ द्वारा राजिनितिक अपराध से अलग किसी अन्य अपराध के लिए 6 महीने से ज्यादा कारवाज की सजा वाला व्यक्ती प्रत्याशी नहीं बन सकता लाव के पद पर जो भी वेक्ति है जिसको वेतनिक या अन्यलाव का पद मिला हुआ है वो भी वेक्ति पंचाय चुनाव में प्रत्याशी नहीं बन सकेगा तो अगर आपने पंचाय चुनाओ लड़ने का मन बना लिया है अगर आप भी पंचाय चुनाओ में किसी भी पद के लिए अपनी किसमत आजमाना चाहते हैं तो इन नौ नियमों को आपको ध्यान में रखना होगा और अगर आप दोशी पाए जाते हैं या इन नियमों को आप आपने फॉलो नहीं किया है तो फिर नामांकन के बाद भी आपकी योगिता को रद कर दिया जाएगा आपके नर्वाचन को रद कर दिया जाएगा और साथ ही आपको बताएं कि इस बार का पंचाय चुनाओ बेहत एहम पंचाय चुनाओं से जुड़ी एक खबर आपके लिए पोस्ट करती है और अगर आपकी भी पंचाय चुनाओं में दिल्चस्पी है आप भी उन खबरों को देखना चाहते हैं तो हमारे तमाम डिजिटल प्लेटफॉर्म पर हमेशा एक्टिव रहिए और जैसे ही आप बजे पंचाय चुनाओं से जुड़ी खबर जरूर देखिए और इसके साथ ही बिहार की खबरों के लिए देखते रहें